क्या दोस्तों, आप जानते हैं 26 जनवरी 1950 कौन सा डे था? हाँ मैं जानता हूँ, ये थर्सडे था। हाँ दोस्तों, मेरा नाम जे के हालदार। आज हम कैलेंडर का डे निकालने का कुछ सिंपल टिप्स बताएँगे। हम जानते हैं एक दो किस्म का ईयर होता है, leap year and ordinary year. Leap year में 366 Days होता है एंड ऑर्डिनरी ईयर में 365 Days होता है। 365 Days में 52 वीक्स कंप्लीट होने के बाद वन डे एक्स्ट्रा मिलता है। 366 Days के लिए 52 वीक्स कंप्लीट होने के बाद टू एक्स्ट्रा Days मिलता है। तो इस एक्स्ट्रा Days के हिसाब से हम कैलेंडर में डे निकालते हैं। ऐसे ही हम अगर कैलकुलेट करेंगे तो 100 कंप्लीट ईयर के लिए हमें 76 ordinary year and 24 leap year होता है, जिसमें डे में कन्वर्ट करेंगे तो 76 के लिए 76 Days, 24 लीप ईयर के लिए 2 Days के हिसाब से 48 Days, total 124 Days and 17 week इसमें कंप्लीट हो जाता है, 5 Days एक्स्ट्रा रहता है। सिमिलरली 200 ईयर्स के लिए 5 into two, so 3 Days extra हो जाएगा। 300 ईयर्स के लिए 5 into three, two week complete होने के बाद 1 एक्स्ट्रा डे मिल जाता है। ऐसा 400 ईयर में जाएँगे तो 5 इंटू फोर होता है, लेकिन 400 ईयर लीप ईयर मिल जाता है, तो इसमें हम एक एडिशन कर देते हैं तो उसमें 21 हो जाता है, तो जिसमें 7 से डिवाइड करेंगे तो फुल वीक कंप्लीट होगा तो 0 आ जाता है। ऐसा 800 ईयर्स में 0, 1600 ईयर्स में भी 0 एंड 2000 ईयर्स में भी 0 हो जाएगा। सिमिलरली अगर मंथ में जाएँगे, जनवरी 31 Days, तो सेवन से डिवाइड करेंगे, 4 वीक्स एंड 3 Days एक्स्ट्रा मिलेगा। ऐसा फरवरी में 0 हो सकता, 1 डे एक्स्ट्रा मिलेगा 28 Days के लिए जब लीप ईयर होगा। मार्च में 31 Days, 3 Days and अप्रैल में 30 Days, तो 28 का बाद 2 Days एक्स्ट्रा मिल जाएगा। सो 31 Days के लिए 3 Days extra and 30 Days के लिए 2 Days एक्स्ट्रा, 28 Days के लिए 0 हो जाएगा। तो 7 से डिवाइड करने के बाद हम ये फॉर्मूला इजीली निकाल सकते हैं। जो अभी आते हैं, ऐसे हम आज का डे 2022 17 नवंबर कौन सा डे होगा कैसे बताएँगे, तो इसमें देखेंगे जो फर्स्ट ईयर में जाएँगे 2022, तो 2000 इयर्स कंप्लीट हो गया। इस फॉर्मूला का हिसाब से 2000 के लिए हम 0 ले लेंगे। फिर 21 ईयर कंप्लीट हो गया, जिसमें 16 ऑर्डिनरी ईयर 5 लीप ईयर है, तो 16 के लिए 16 Days, 5 लीप ईयर के लिए 10 Days, 26, जिसमें हमें 3 कंप्लीट होने का बाद 5 एक्स्ट्रा Days मिलेगा, तो 5 एक्स्ट्रा Days हम ले लेंगे। ऐसा हम नवंबर तक जाएँगे अभी, नवंबर तक जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। अक्टूबर कंप्लीट हो गया। तो अक्टूबर कंप्लीट होने के बाद हमें कैलकुलेट करने के बाद 24 Days मिलते हैं। 24 Days मतलब three week complete, three additional days मिल जाता है, या हमें फाइव Days मिला था ईयर के लिए। अभी मंथ के लिए हमें थ्री Days एक्स्ट्रा मिला। अभी 17 नवंबर, तो इसमें हमें टू वीक कंप्लीट होने के बाद थ्री Days एक्स्ट्रा मिला। तो टोटल हमें कितना एक्स्ट्रा मिला? फाइव Days ईयर के लिए, थ्री Days मंथ के लिए और डे के लिए हमें three days extra. Total three plus three plus five, eleven days extra, मतलब वन वीक कंप्लीट होने के बाद फोर Days हमें एक्स्ट्रा मिल रहा है, तो it is Thursday. सो इस हिसाब से हमने आज का दिन थर्सडे होगा। ऐसे हम फर्स्ट जनवरी 2022 में जाएँगे, क्या मिलेगा? हम देखा जो 21 कंप्लीट हुआ, हमें क्या मिला था? फाइव Days एक्स्ट्रा मिला था, isn't? Okay, five days extra मिला, तो हमें अभी फर्स्ट जनवरी उसमें जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? फाइव प्लस वन सैटरडे था। सिमिलरली दिसंबर 22, फाइव प्लस वन, दिसंबर में, दिसंबर तक हमें 29 मिल जाता है, और फाइव पहले 29 मतलब वन डे एक्स्ट्रा, ट्वेंटी एट से कंप्लीट हो जाएगा, वन डे एक्स्ट्रा मिलेगा, प्लस हमें ईयर में फाइव Days एक्स्ट्रा मिला था, तो फाइव प्लस वन सिक्स है, तो सैटरडे हो जाएगा। तो मंडे हम वन लेते हैं एंड सैटरडे सिक्स हो जाता है, संडे के लिए जीरो हो जाएगा। ऐसा ही हम 26 जनवरी 1950, तो 26 जनवरी 1950 में पहले 1950 में देखते हैं 1900 आवर्स, इसमें हम देखा 1600 आवर्स के लिए जीरो एंड प्लस 300 आवर्स के लिए कितना है, 300 आवर्स के लिए वन, 300 आवर्स के लिए वन, तो 1600 प्लस जीरो प्लस वन, वन डे 1900 years के लिए। नेक्स्ट 49 इयर्स कंप्लीट हो गया, तो इसमें 12 लीप ईयर आएगा और 37 ऑर्डिनरी ईयर आएगा। 12 लीप ईयर के लिए 24 Days और 37 नॉर्मल के लिए हमें 37 days, total 61। So 8 weeks complete, 5 extra days हो जाएगा। ऐसा ही हम 26 जनवरी, सो 26 जनवरी तक जाने के लिए 3 वीक्स कंप्लीट हो जाएगा, प्लस 5 एक्स्ट्रा रह जाएगा। तो टोटल हमारा पास हो गया 1 प्लस 5 49 इयर्स के लिए, देन 26 जनवरी के लिए 5, टोटल 11। तो 1 week complete, 4 days extra. So it will be, it was Thursday, 4 days मतलब थर्सडे।
तो ऐसा हम पूरा Calendar का डेट निकाल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये फार्मूला, ये कैलकुलेशन समझ में आया होंगे। और कुछ डाउट है मेरा इनबॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.